काफी वियर्स की डिमांड होती है कि एक अच्छी लोकेशन पे एक अच्छा मकान मिल जाए बिल्कुल एसी लोकेशन पे आज जो हम में आपके लिए विला लाया हूँ आपके अपने सहर जेपुर में कालवार रोड पे आपका रहने वाला है साथी में डिस्टेंस की बात करेंगे तो में जोदपुर नागूर हाईवे से मात्रे नो सो मिट्र के डिस्टेंस पे सांदार सा आपका सिंप्लेक्ष विला रहने वाला है डाइमेंशन की बात करेंगे 18 भाई 45 के डाइमेंशन में या यू कहूं 90 स्क्वार याड में आपका सांदार सा सिंप्लेक्स विला वेस्ट पेसिंग रहने वाला है सामने 30 पीट की रोड रहने वाली है साथ में आपको ग्रीनरी के लिए भी एक्ष्टा इस्पेस दिया गया है विंडो आपको बिलकुल आपके विला के फर्स्ट बेडरूम का भार की तरफ दिया गया है इंसाइड की एंटरी करेंगे देखेंगे बर्म एरिया भी काफी अच्छे इस्पेस में रहने वाला है साथ में डीकोई स्प्रेग के साथ में अच्छी क्वालीट के आईरन के दोर्स आपको यहां दीए गए है पार्किंग भी आपको अच्छी टाइल्स वर्क के साथ में मिलने वाली है साथ में वूडन का गेट आपको यहां सेकरियोटी के परपस से मीटर के लिए बॉक्स बना के दिया गया है वाटर टेंग फेसिलिटी आपको पार्किंग में दी गई है जिसमें 7-8,000 लिटर का वाटर स्टोरीज कर सकते हैं साथ में मोटर के लिए भी आपको इक्टा स्पेस दिया गया है चलते हैं इंसाइड के विजिट के लिए उससे पहले देखेंगे आपको इस्टेस बाहर से दी गई है ग्रेनाइट के टोप के साथ में तयार की गई है साथ में ऐसस के अच्छी क्वालिटी के रेलिंग आपको इहां दी गई है एंट्री अपन करेंगे सिंगल डोर के साथ में आपकी एंट्री आपके लिविंग एरिया में रहने वाली है wooden की अच्छी quality के door आपको यहां दिये गए साथ में आपको glass work दिया गया जिसे आपको proper sunlight भी आपके विला में मिलती रहे waist spacing आपका विला रहने वाला है 18 भाई 45 के dimension में 90 square yard में सांदार सा आपका विला का यह living area रहने वाला है living area में आपको wooden और glass work यहां दिया गया है साथ में texture color आपको यहां करके दिया गया AC का shape rate point भी आपको यहां दिया गया साथ में wooden का आपको work यहां दिया गया जो lighting के साथ में आपका रहने वाला है for selling work भी आपको एक अच्छी और अलग design में यहां तैयार करके दिया गया काफी space आपके living area में रहने वाला है साथ में आपको यहां पे अच्छी quality का TV पेनल लगा के दिया गया है big size के LED अपन यहां install कर सकते हैं आपके इस villa में आपको दो bedroom के साथ में दो लेट बात यहां दिये गया है चलते हैं विजिट के लिए अपने फर्ष्ट लेट बात की हो और साथ में देखेंगे फुली tiles work के साथ में आपका Indian seat के साथ में लेट बात यहां रहने वाला है साथ में वास्पेशन area भी आपको यहां दिया गया है विजिट के अपने अपने सांदार से इस living area का साथ में अटेश लेट बात का चलते हमने modular kitchen की और modular kitchen भी आपकी वास्तु के according अपने वेस्ट पेशिंग विला में रहने वाली है ग्रेनाइट के Lcf के टोप के साथ में तयार की गई है साथ में tiles work यहां करके दिया गया जिसमें suffocation जैसी कोई problem नहीं रहने वाली है साथ में dump place जैसी कोई problem नहीं रहने वाली है window आपको यहां डूल दी गई है साथ में kitchen में भी आपको force chilling work यहां lighting के साथ में दिया गया है साथ में कम विलाज में देखने को मिलता है कि आपको यहां गेट दिया गया है जो कि आपके किचन में आपका गेट रहने वाला कम विलाज में आपको यहां गेट से मिलते हैं इस विला में आपको बिल्कुल यहां गेट दिया गया है प्रेंट्स अब चलते हैं अपने फर्ष्ट बेडरूम की और फर्ष्ट बेडरूम से चलने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करने के लिए साथ में इस्टाग्राम और फेस्बूक अपने आईडी SSOM को फोल अच्छ सहतं आपको एकस्टाइक्स पालिटिक और चीका प्रशनाच तरह में अपको ठीक्स बायदे जिससे लिए लिए में आपको मिलती रहे साथ ही में आपको यहां पे wardrobe दी गई है अच्छी size में आपके wardrobe रहने वाले है अपर में भी आपको extra space दिया गया आप अपने according इसको use कर सकते हैं यह आग Becky attached late watt attached late watt का भी space अच्छा रहने वाला है साथ में tiles work यहां दी गई है वेस्टन सीट के साथ में आपका लेट बात रहने वाला है फ्रेंट्स अब चलते हैं अपने सेकिंड बेड्रूम की ओम अपने सेकिंड बेड्रूम से पहले आपको रिवाइज करवा देता हूँ लोकेशन आपके अपने सहर जयपूर में कालवार रोड से मात्र 900 मेटर की डिस्टेंस पे आपका सांदार्स रहने वाला है यह आगे आपका शेकिंड बेड्रूम आपके विला के फ्रेंट की साइड में रहने वाला है साथ में टेक्चर कलर इसमें करके दिया गया वूडन वर्क के साथ में एसी का सेपरेट पॉंट आपको यहां लगा के दिया गया है दोनों बेड्रूम में आपको एसी का सेपरेट पॉंट लगा के दिया गया है साथ में लीविंग एरिया में भी आपको AC का separate point दिया गया है साथ में force sharing भी अच्छी quality की आपको तयार करके यहां lighting work के साथ में दी गई है fully size की window दी गई है जिसमें आप गर में अपना cooler भी यह install कर सकते हैं साथ में आपको upper window दी गई है आप अपनी AC यहां install कर सकते हैं AC बाहर की साथ में window AC यहां लगा सकते हूं डूल आपको यहां दी गई है आप अपने according यूज़ कर सकते हैं साथ में iron की अच्छी quality के आपको windows यहां तयार करके दिये गई है waste tracing villa आपका रहने वाला है visit कर लिए अपने सांदार से इस villa की अब बात करेंगे प्राइज की प्राइज से पहले फिर एक बार revise करवा देता हूं आपके अपने सहर कालवाड रोड पे आपका सांदार सा यह villa रहने वाला है 18 बाई 45 के dimension में 90 स्पार याड में आपका रहने वाला है प्राइज की बात करेंगे आईए विजिट कीजिए पर्चेज कीजिए फिर मिलेंगे प्यारे से और नए से वीडियो के साथ तब तक राधी राधी दोस्तों